मुवी स्टार्ट होती है और हम एक आदमी टीम को देखते हैं जो हमारा मेन क्यारेक्टर है टीम एक ब्लाइंड डेट पर आया हुआ था जो एक पब में थी वो एक लड़की को देखता है और उसे लगता है कि यह मलीसा है क्योंकि मलीसा सी हो आज मिलने वाला था उसके पास जाता है पर उस लड़की के साथ एक आदमी बैटा हुआ था उस आदमी का नाम था रोमन वो जाकर उसे कहता है कि तुम्हें गलत लड़की के साथ बैट यह लड़की मेरे जाट डेट पर आई है रोमन गुस्सा हो जाता है और टीम को मारने के लिए आगे बढ़ता है टीम उसे सिकुरिटी को बुलाने की धमकी देता है इस सब के वी जवाब रियल मलीसा आ गई थी और सारी मिसंडरस्टेंडिंग दूर हो जाती है वो दोना साथ में बैटता है और थोड़ी देर तक बात करता है थोड़ी देर में टीम को पता चल जाता है कि मलीसा के साथ रहने के लिए अगर उसने हा कह दिया तो पागल हो जाएगा मलीसा की बाते बहुत ही अजीब और भयानक थी वो हमेशा बेवकूफों की तरह बहेव करती थी पीचे बेट का रोमन में उन्हें देख रहा था मलीसा रोमन को कह देती है कि इधर मत देखो यहाँ बर हमारी डेट चल रही है यह सब देखकर टीम बात्रूम में जाता है बात्रूम सिर्फ एक बहाना था वहाँ से उसे भागना था बात्रूम के खिड़की से उकोदने लगता है इसी बीच मलीसा बात्रूम के दर्वाजे से नीचे आ जाती है उसे देख लेती है पर वो रियलाइज नहीं करती है कि टीम यहाँ से भागने की कोशिश कर रहा था वो उसे कहती कि रोमन मुझसे बत्तमीजी करने की कोशिश कर रहा था मेरे बात जो चाकूर था इससे मैंने उसे चुप करा दिया टीम यह जब बाते सुनकर और भी ज़्यादा घबरा जाता है और वहाँ से भागने की बारे में सोच रहा था मलीसों से गये दी कि मैं तुम्हारा वेट करूंगे और वहाँ से चली जाती है इसके बाद टीम खिड़के से कूच जाता है वो बहुत उचाई पर थी और नीचे गिरने पर उसका पैर भी टेड़ा हो जाता है इसे ठीक मलीसा नहीं किया इसके बाद थ्री मांस गुजा जाता है टीम आफिस में था और इसके बाद वो एरपोर्ट चला गया वहाँ एक लड़की से वो टकरा जाता है वो लड़की अपना सामान उठा दिया और इसके बाद वो अपने अपने रस्ते चले जाते है इंट्री के वक्त उन्हें पता चल जाता है कि जो सामान गिरा था उसमें उनके टिकेट एक्चेंज हो गए थे टीम के टिकेट उस लड़की के पास थे और उस लड़की के टिकेट टीम के पास थे वो अपने टिकेट लेने के लिए वापस आते है सप्राइजिंग बाद ये थी कि उस लड़की का नाम भी मलीसा था वो दोनों फिर मिलकर ड्रिंग करने के लिए बैठते हैं वो दोनों ड्रिंग नहीं करते थे तो बाते करते हैं और इसके बाद तो दोनों इंटिमेट हो गए टीम की फ्लाइड या पर मिस हो जाती है इसके बाद मलीसा को कही पर जाना था तो जाते वक्त तो टीम को अपना नमबर दे कर जाती है इसके बाद वो एक दुसरे से बाते करना स्टार्ट कर देते है नेक्स डे टीम अपने ऑफिस गया उसके बॉस के पूछने पर उसने मलीसा की फोटो उने दिखाई मलीसा एक्चॉल में मिस मेरी लैंड थी उसने ग्राइटुएशन में भी टॉप किया था टीम का बॉस उसे एडवाइस करता है कि मलीसा को तुम हवाई ले कर जा टीने बाद सुनकर मान जाता है उसने इसके बारे में मलीसा को टेक्स्ट करकर पूछा तो इसके लिए हाक है देती है इसके बाद नेक्सिन में हम डारेक्ली उसे फ्लाइट में देखते है वाउ उसके पास एक आदमे बेटा था उससे गहता है क्या तुम मुझे हेल्प कर सकते हो क्या मेरी माउट से कुछ स्मेल आ रही है वो आदमे उससे कहता है क्या तुमने मरा हुआ चुआ खाया था वो सिर्फ उसका मजाक ले रहा था कहता है कि सब कुछ ठीक है मलीसा को आने में जरा देर हो रही थी तो उसे मैसेज करता है मलीशा कहीफिये कि मैं नहीं आपाऊंगे क्योंकि मैं बहुती भिमार हूँ यह सुनकर टीम को बहुत बुरा लगा और मलीशा भी उसका मजह क्ले रही थी इसके बाद मलीशा वहाँ पर आ जाती हैं ये एरपोर्ट वाली मलीसा नहीं तो ब्लाइंडेट वाली मलीसा थी दोनों का नेम सेम था तो गलती से उसने दूसरी मलीसा को मैसेश कर दिया था उसे रियलाइज होता है कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दिया ब्लाइंडेट वाले मलीजा तो बहुत ही खुश थी एक्च्वल में वो सुसाइड करने वाली थी पर जब उसे टीम का मैसेज आया तो उसने अपना प्लान कैंसल कर दिया यह सब सुनने के बाद टीम खुद कोई कोसने लग जाता है इसके बाद जब वो प्लेन में सोया था तब मलीजा उसके साथ हरकते करने लगती है उसे गुस्सा आ जाता है पर अब वो क्या ही कर सकता था हवाई आने के बाद रिसेप्शन पर ही तीन बच्चों के साथ वो लड़ने लग जाती है रूम की इस लगने के बाद वहाँ से चले जाते हैं मलीजा को यह होटल बहुत मलीजा आ जाती है मलीजा वापर आकर पागलोजे से आरकते करती है टीम वोसे साइड में ले जाकर समझाने की कुशिष करता है मलीजा की बातों से इसा लग नहीं रहा था कि उसे कुछ भी समझ में आ रहा है विर्जी अपने हरकते शुरू कर defekt आगता है इसके बाद टीम वोट कर चिलाने भी लगए वहां की सारे लोग यह देखकर बहुत ही सप्राइस थैं रात में सोते लोग मलीसा डारेक्ली टीम पर चड़ गए और उसके साथ जबरदस्ती करने लगए सुबह उटकर टीम को कॉल आ उसका बॉस उसे भुला रहा था वो छुपकर जल्दी से व सामना करूंगा यह रियल शाक था उसे केज में डाल कर अंडर वाटर छोड़ दिया गया था सब लोग उसे करीब से देख सकते थे वहां पर भागते-वागते मलीसा भी पहुंच आती है और बोट को जड़ा आगे कर देता है बोट का पीचा करने के लिए मलीसा पानी में क लेता है पर टीम उसे चूप रहने के लिए कहता है टीम को लग रहा था कि फाइनली मलीसा से बच गया पर मलीसा स्विम करते-गरते बोट तक पहुंची जाती है उसे देखकर दिमाग खराब हो गया बॉस फिर सबसे पूछते कि कौन शाक के पास जाना चाहेगा मलीसा एक कहने पर अब उसे जाना ही पड़ता है उसे केज में उतार दिया जाता है जापर उसके साथ उसके एक बॉस भी जाते है वहाँ उन्हें अब तक कोई भी शाक नजर नहीं आता इसलिए मलीसा कुछ मशलियों को चौप करकर केज में फिकने लगती है इसके बलड के स्मेल को स शाक वहाँ पर आके केज में टीम उसे देखकर डर जाता है वह शाक केज को हीट करने लगता है और और के के अंदर आके वहां का बोटlike जाता है इसे शाक फिर वहां से निकल कर चले जाता है इसके बाद टीम बाहरा आया है उसके बॉस्स भी इस गो से लिखन एभ mostra हो ग पिर जाती है टीम उसे वेसे ही छोड़कर चला गया इसके बाद नेकसी में टीम मलीसा को अंदर बुलाता है अब वो अपने नेज़ टीम पर जा रहा था मलीसा पहली बार उसके साथ आने के लिए मना कर देती है क्योंकि अपने नेबर बारबरा के साथ स्पाब में जा रही टीम में सुनकर बहुत ही खुश था क्योंकि अब बला टल चुकी थी इसके बाद वो खुश होकर चला जाता है बॉस उसे बुशता है कि मलीसा कहां पर दिखाईने दे रहे टीम उसे कहता है कि अपने नेबर के साथ स्पाब में गई है बॉस कहते कि प्लीज मुझे ये मत क लोनता है रिसेप्शनिस को भी कुछ भी पता नहीं था इसके बाद वापने रूम में गया और वहाब और उसे मलीसा मिलती है उसे बारबरा के बारे में बोच्छता है कि अब मैं बारबरा की थेरपीस्ट हो टीम कहता है कि तुम तो कोई डॉक्टर नहीं हूं मलीसा कहता ह कि बारबरा को उसने टिप्स दी थे क्योंकि बारबरा और उसके हस्बंड में लड़ाई हो रही थे अब मलीसा की वज़े से बारबरा और उसके हस्बंड में फिर से जगड़ा हो जाता है इसके बाद मलीसा उनके सुला करवाने के लिए जाती है मलीसा पूल में बैठे जै करने के लिए आया था क्योंकि उसे पता था कि उसका जॉब जाने वाला है मलीसा आकर उसे रोकती है वो उसे कहती कि पूरी रात में जैक और परवरा के साथ बैटी थी उनके बीच में अब सब कुछ ठीक हो चुका है अब टीम पर उसका बहुत गुस्ता नहीं था और उसे ल लेड़ का बहुत पसंद परफॉमंस के बाद टीम मलीसा से पूछता है कि तुमने ऐसा किया क्या कि जैक मुझे पसंद करने लग वो उसे कहती कि मैंने जैक को हिपनोटाइस किया है यह सुनकर टीम हैरान हो जाता है और फिर भी वह बहुत खुश था इसके बाद उनके बा बार बरा और झेक चले जाते हैं टीम मलीसा से पुछता है कि तुम आखिर में हो क्या मलीसा करती कि में और करते हैं वहागी पर लौटल क्याप कर देती है यह देखकर टीम मुझे पुछता है कि तुमने यह सब सीखा खास है मलीसा उसे गयती है कि जब मेरे डाड की टेथ हुई थी तो मैं बहुत ही सैड थी मैंने फिर बहुत सारी चीज़े सी की थी उन दोनों में बहुत ही अच्छे से बात होती है टीम को फिर दूसरी मलीसा का मैसेज आता है इस पर वो रिप्लाइ नहीं देता मलीसा ने पूछा कि मैसेज किसका है पर वो गहता है कि किसी का भी ने इसके बाद वो बॉस के पास किसी काम के सिलसिले में गया वहाँ पर उसे बताता है कि मुझे पता ने पर मुझे मलीसा पसनाने लग गई है ये बात सुनकर वहावर बैठा हुआ क्लाइन उसे गहता है कि जिसके साथ तुम प्यार करते हो उसके साथ तुमें बाते करने चाहिए उसके साथ ज़रा टाइम स्पेंट करना चाहिए ये सुनकर वो मलीसा के पास चला जाता है पैरलेल में मलीसा के पास उसकी एकसा आती है वो वहाँ पर टीम से मिलने के लिए आई हुई थी वो जाने लगती है पर मलीसा ने उसे रोक लिया वो गहती है कि टीम यहाँ पर आही जाएगा वो दोनों बात करने लगते हैं और इसके बाद थोड़े दिर में टीम आता है वो अपनी सारी फिलिंग्स मलीसा को बताने के लिए आ रहा था पर वहाँ पर उसकी एक्स बेटी थी है मलीसा उसे कहती है कि अब मैं समझ चुकी हो कि पूरी ट्रिप में तुम परिशान क्यों थे तुम्हारा प्रेक अप हुआ था और वो भी इतनी खुबसूरत लड़की के साथ वो गहती कि मुझे बता है कि अब भी तुम्हें तुम्हारे एक्स के लिए फिलिंग्स है वो भी अब भी तुमसे प्यार करती है ये सारी बाते एक्स नहीं उसे बताई हुई थी मलीसा उन से कहती कि एक बार तुम दोनों को इंटिमेट हो जाना चाहिए सब कुछ ठीक हो जाएगा टीम ऐसा कुछ भी करना नहीं चाहता था पर उसे करना पड़ता है मलीसा उन दोनों को साथ में इंटिमेट होने के लिए कहती है टीम वैसा ही कर रहा था पर वहाँ पर मलीसा भी थी वो बाद में मलीसा के साथ इंटिमेट हो जाता है यह देखकर उसकी एक्स वहाँ से चली जाती है इसके बाद नेक सीन में मलीसा और टीम बीच पर थे कल रात क्या हुआ था इसके बारे में मुझे कुछ भी याद नहीं है उसे सब कुछ याद था पर वो सिर्फ मलीसा को दिखाना नहीं चाहता था क्यों उससे कितना लाइक करता है इसके बाद वो बीच पर एक आदमी से कहता है कि आज कुछ तो अच्छा होने वाला था वो आदमी कहता है कि जैक ने आकर आज सारी पार्टी का प्लान चेंज कर दिया है अब वो समुंदर में अलग-अलग लोगों का इंट्रिव ले रहा है ये सुनकर वो हैरान हो जाता है उसे लगता है कि जैक पर मिसी के हिपनोटाइस का असर कुछ जाद ही हो गया है वहाँ फिर जैक के पीछे पीछे टीम आ जाता है वो दोनों रूम में आते हैं और टीम ने मलीसा से का कि आज रात वो साथ में डिनर करेंगे और बहुत मजे करेंगे ये कहे कर वो शावर लेने के लिए क्या पर उसका फोन बाहर ही रह गया था मलीसा उसका फोन चेक करती है और वहाँ पर उसे दुसरी मलीसा का मैसेज मिलता है वहाँ पर टीम ने मलीसा के बारे में बात की थी ये गलती से उसने दूसरी मलीसा को मैसेज कर दिया है वो मुझे बहुत परिशान करती है ये सब पढ़ने के बाद मलीसा वहाँ से चली जाती है जब टीम बहार आया तो वहाँ पर मलीसा नहीं थी वो उसे बहुत जगा पर ढूंटा है पर वहाँ पर उसे डारेकली रियल मलीसा मिल जाती है टीम के फ्रेंड ने रियल मलीसा को यहाँ पर इन्वाइट किया था क्योंकि उसे पता था कि टीम उसी मलीसा को चाहता है वह आकर टीम की गले मिलती है पीछे हो मलीसा को देखता है तो कार में बेटकर वहाँ से चा रही थी इसके बाद असली मलीसा उसे lunch पर लेकर जाती है वहाँ और हो पहली बार बहुत सारी अलकॉल पीता है पिने के बाद अपने हातों के बल हो चलने लग गया उच्चाई से गर जाता है और इसके बाद मलीसा उसे चेक करने के लिए आती है वो मलीसा से कहता है कि तुम बहुत perfect हो पर हो किसी और से प्यार करता है वो थोड़ी सी पागल है और बहुत चिलाती है यह सब सुनकर मलीसा कहती कि यह तो बाठ ठीक है पर हो है का इस पर एक लड़का उसे कहता है कि उसके पास तुमें जाना चाहिए इसके बाद वो ही करता है उसे बार-बार टेक्स्ट करता है ताकि उसे मिल सके पर मलीसा उसे माफ नहीं करती है इसके बाद वो एक दिन जैक के पास किया वहाँ उस पेल को पलट देता है जिसके तुरू मलीसा ने उसे hypnotize किया था ये सच्चा ही जानकर टीम ने उसे जॉब से निकाल दिया इसके बाद एक दिन मलीसा को एक blind date मिल दिये ये वही restaurant था जहाँ पर टीम से वह first time मिली थी वहाने पर मलीसा को message मिलता है कि वही black jacket में बैठा हुआ है मलीसा उसके पास के वह और कोई नहीं तो टीम था उसके पास आता है और मलीसा उसके देखकर गुसा हो जाती है कहती है कि मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती है वहाँ से जाने लग गई थी पर टीम उसे रोक लेता है और उसे sorry कहता है उसे अपनी सारी feelings बता देता है उसने उसके लिए एक रोज भी लाया था और उसने उसे propose किया मली साथ भी उससे प्यार करती थी तो मान जाती है वो दोनों फिर kiss करते है किसे happy moment पर ये movie end हो जाती है अगर आपको expansion चलगता है लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल मुटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा फिर से मिलेंगे और एक नमयों के साथ तो तिकली थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया